नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अभियन स्वागत करता हूँ आपका अपनी यूटूब चैनल फार्मिंग इंडिया में आज हम आपको जो सांप की काँ चली है इसका हमारी पसूद से कितसा में बहुत ही महत्पून प्रियोग है यह एक किसान आपको आपके पसूद की एक बहुत बड़ी और खास बीमारी में इसका प्रियोग बताने जा रहा है तो मिलते हैं हमारे किसान भाई से तो सर बताईए आप हमारे दर्श्कों को क्या बताना चाहते हैं मैं ये बचाना चाहता हूं स्लवै के जो पशु ओं को लेकिश बीमारी होगोना कि देशी क्याश्यуса, ज और अधवालाए को कुछी बीमारी हो जिना हें आप ज़ुढ़ाए का इस्तमाल कि तो तो सर आपने यहांत में क्या लिगा हुआ है है यह हांत, में सापकी कांचLBERG कहां से मिलेगी हमारे के मिल जाएगी शपयरे के बाइस कहीं पर मिल जाएगी कहीं भी मिल सकती है तो बताईए हमारे पच्वों कोन सी बीमारी में काम करती है और इसको प्रियोग करने की विधी क्या है प्रियोग करने की विधी यह है कि इसको दवाई बढ़िया जैसे गव माता है जैसे दाद खुजली हो जाती है तो इसको दवाई मतलब ये सांप की कैचली है इसको मतलब दवाई बना करके और जैसे गव को हो चुकी है मतलब दाद खुजली तो यह उसको बहुत फायदा करेगी अच्छा तो जैसे भैसों में भी जो उनकी तोचा संबंदी भीमारी आ जाती है उसमें भी यह काम करेगी और कुट्टों को खास कर कुट्टों को भी हो जाए जैसे खाज जैसे अपना कुट्टा जैसे 15,000 का लिया हुआ है दाथ खुज लिग हो जाती है तो तो सर इस से भाई ठीक हो जाएगी इस से बिलकुल ठीक हो जाएगा और यकिन नहीं मानूगे इतना अच्छा दे जैल्ति हचाहा तो सर बटाइए हमारे पाष्णों को कैसे खलानी है और कब क्या नीकिया मातरा में खलानी है यह मातरा इarta कि сложно कऊने चौटी सी गोली बना-ली जाए को अच्य जिकल कशकते इसको एक टाइम अच्छा सुवाय की सोवाय बास एक गोली ख़ला दिया गरों एक दिन में तीन दे ख़लाना है तीन दन में हमारे परशुहों की जो खाज-खुजली की समय से अब से निजात मिलें बोकल को निजात हो जाएगी बिल्बोकर समाप तो हो जाएगी इसका कोई नुक्सान तो नहीं है नग नुक्सान करेगी आपको अच्छ तुसर बहुत भर धन्यबाद आपके हमारे दर्सकुंग को यह बताया कि यह जो साप्की काचली है इसका भी हमारे पशूच किस्तरा मैं बहुत ही महत्पूर्ण प्रयोग है तुसर बहुत भुत धन्यबाद झाल झाल